Hi everyone, welcome back to this channel JR Mantra. आज हम देखेंगे वाणिज्य पाठ योजना और आज का हमारा प्रकरण है शक्ति के साधन, जो कि Commerce lesson plan है। इसका ये टॉपिक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये टॉपिक। सबसे पहले यहाँ पर आप लिखेंगे अपना क्लास, आपका जो भी क्लास होगा यहाँ पर आप फिल करेंगे। फिर आपका lesson plan नंबर, और जो भी आपका lesson plan नंबर होगा आप फिल करेंगे। देन है आपका पीरियड या कालांश, आपकी क्लास का जो भी पीरियड होगा आप यहाँ पर फिल करेंगे। देन है आपका विषय, विषय में होगा आपका वाणिज्य। फिर आपका स्कूल, आपकी टीचिंग जिस स्कूल में लगी होगी आप उस शिक्षण संस्थान का नाम लिखेंगे। इसके बाद आप लिखेंगे यहाँ पर डेट, आपकी टीचिंग स्टेट को होगी आप डेट लिखेंगे। देन है आपकी अवधि, अवधि में आपका होगा यहाँ पर आपकी टीचिंग क्लास जो है जितने भी मिनट की होगी 35 से 40 मिनट यहाँ पर आप फिल करेंगे। देन है आपका आगे प्रकरण, और आज का हमारा टॉपिक है शक्ति के साधन। अब हम आगे देखते हैं, आगे हमारा सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य क्या होता है? आपका जो आज का विषय है, जो आपका सब्जेक्ट है मीन्स वाणिज्य या फिर Commerce, तो ये lesson plan, ये विषय पढ़ाने से आप बच्चों में क्या क्या चीज़ें डेवलप करते हैं, इसे हम कहते हैं सामान्य उद्देश्य। तो इसमें देखिए आपके कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। छात्रों में वाणिज्य विषय की रुचि उत्पन्न करना, छात्रों को वाणिज्य विषय की उपयोगिता के बारे में बताना, छात्रों को वाणिज्य विषय का महत्व बताना, छात्रों को वाणिज्य की ज़रूरत बताना, छात्रों को भारतीय अर्थव्यवस्था में वाणिज्य की महत्व के बारे में बताना। देन है आपका विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य मीन्स होता है जो आपका आज का टॉपिक है शक्ति के साधन, तो ये टॉपिक पढ़ाने से आप बच्चों में क्या चीज़ डेवलप करेंगे, इसे हम कहते हैं विशिष्ट उद्देश्य। तो यहाँ पर देखिए आपके कुछ पॉइंट्स हैं। बच्चे शक्ति के साधन की परिभाषा समझ सकेंगे, छात्र या फिर बच्चे शक्ति के साधन को वर्गीकृत कर सकेंगे, बच्चे शक्ति के साधन का महत्व समझ सकेंगे और बच्चे शक्ति के साधन की उपयोगिता को समझ सकेंगे। ठीक, ये हो गया आपका विशिष्ट उद्देश्य। देन आगे आपका आता है टीचिंग एड्स मीन्स शिक्षण सहायक सामग्री। आपकी टीचिंग के टाइम जो चीज़ें आपको हेल्प करती हैं टीचिंग में, ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं शिक्षण सहायक सामग्री, जैसे चौक, चार्ट, टेस्टर, लपेट श्यामपट्ट, पॉइंटर और आपका कोई मानचित्र हो गया या फिर आपका ग्लोब हो गया। मतलब आप जो भी चीज़ें जिस उपकरण के थ्रू आप बच्चों को ये सारी चीज़ें पढ़ा रहे होंगे इस टॉपिक को, जिस भी मटेरियल के थ्रू, तो वो सारी चीज़ें आपकी हो जाती हैं शिक्षण सहायक सामग्री में। आगे है आपका प्रीवियस नॉलेज। प्रीवियस नॉलेज क्या होता है? आप बच्चों को कोई भी टॉपिक पढ़ाते हैं तो हमेशा उनको पूर्व ज्ञान से रिलेट करते हैं ताकि बच्चे आसानी से समझ सकें अपने इस टॉपिक को। तो देखिए प्रीवियस नॉलेज मीन्स पूर्व ज्ञान, बच्चे शक्ति के साधन के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, आप यहाँ पर एक्सपेक्ट करते हैं। देन है आपका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन मीन्स होता है प्रस्तावना। आप यहाँ पर बच्चों से कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं जो बच्चों के पूर्व ज्ञान से संबंधित हो, जो बच्चों के मीन्स वास्तविक ज्ञान से भी संबंधित हो। तो आप कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे जैसे व्यवहारिक ज्ञान से भी संबंधित हो सकते हैं। आप क्वेश्चन पूछेंगे, बच्चों आप कहीं जाते हो तो आप किस साधन से जाते हो? तो जो बच्चे आंसर करेंगे बस से, ट्रेन से, साइकिल से, मोटरसाइकिल से, ये सारी चीज़ें बच्चे आंसर देंगे। अब आप क्वेश्चन पूछेंगे बस या ट्रेन को चलने के लिए क्या ज़रूरत होती है? तो बच्चे कहेंगे डीजल या कोयले की। ठीक है, अब आप क्वेश्चन आगे करेंगे डीजल, कोयला ये सब क्या है? तो बच्चे कहेंगे एक प्रकार के खनिज हैं। अब आप क्वेश्चन पूछेंगे यह किस प्रकार के खनिज हैं? तो यहाँ पर समस्यात्मक आ जाएगा। यह आपका प्रश्नोत्तर विधि था क्योंकि आप क्वेश्चन पूछ रहे थे, बच्चे उसका आंसर कर रहे थे। अब आगे आपका आता है उद्देश्य कथन, स्टेटमेंट ऑफ टॉपिक या एम। आप बच्चों को बोलेंगे बच्चों आज हम शक्ति के साधन के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। तो ये हो गया आपका यहाँ तक। इसके बाद हम आगे देखेंगे प्रेजेंटेशन। यहाँ पर देखिए प्रस्तुतिकरण या प्रेजेंटेशन क्या होता है। आप बच्चों को किस तरीके से अपने इस टॉपिक को पढ़ाते हैं, किस टॉपिक से इस टॉपिक को किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं, आप किस तरीके से बोध प्रश्न पूछते हैं, किस तरीके से आप स्पष्टीकरण विधि के द्वारा आप स्पष्टीकरण देते हैं और किस तरीके से आप ब्लैक बोर्ड वर्क करते हैं, बच्चों का मूल्यांकन करते हैं, ये सारी चीज़ें आपकी हो जाती हैं प्रेजेंटेशन में। तो देखिए यहाँ पर आपका शिक्षण बिंदु फर्स्ट होगा, मीन्स आप अपने इस टॉपिक को कुछ पॉइंट्स में डिवाइड करेंगे। तो पहला पॉइंट है आपका शक्ति के साधन, अर्थ एवं परिभाषा। आप इसके बारे में बताएंगे। तो बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे, बच्चों कोयला क्या है, खनिज के प्रकार क्या है, तो बच्चे आंसर करेंगे या फिर नहीं भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग कर रहे थे। अब आप व्याख्यान विधि के द्वारा यहाँ पर प्रेजेंटेशन में स्पष्टीकरण देंगे। बच्चों हमने आपको खनिज संसाधनों के बारे में बताया है। इनमें से एक प्रकार होता है ऊर्जा खनिज। इन्हीं खनिजों से ऊर्जा देने वाले खनिज प्राप्त होते हैं, तो इसलिए इसको ऊर्जा खनिज कहते हैं। ठीक, अतः वे खनिज जिनसे ऊर्जा प्राप्त की जाती है उन्हें ऊर्जा खनिज या शक्ति के साधन कहते हैं। इन खनिजों में पेट्रोलियम, डीजल, कोयला, एलपीजी आदि आते हैं। बोध प्रश्न, आप बच्चों को जो भी एक्सप्लेनेशन देंगे उसमें से कुछ बोध प्रश्न भी करेंगे, मीन्स क्वेश्चन भी पूछेंगे। बच्चों खनिज या शक्ति के साधन क्या हैं, कोयला कैसा खनिज है, तो बच्चे आंसर करेंगे प्रश्नोत्तर विधि के द्वारा। अब आप क्या करेंगे, अपना टीचिंग पॉइंट सेकंड पढ़ाएंगे, ऊर्जा खनिज के प्रकार व उसकी उपयोगिता। तो यहाँ पर आप विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, ऊर्जा खनिज क्या है, ऊर्जा खनिज के कोई प्रकार बताइए, तो बच्चे यहाँ पर आंसर करेंगे। इसके बाद आपका स्पष्टीकरण विधि होगा, यहाँ पर इसके द्वारा आप स्पष्टीकरण देंगे, मीन्स एक्सप्लेनेशन देंगे।
बच्चों, आप सबको यह बताया गया था कि वे पदार्थ जो ज़मीन के अंदर से प्राप्त किए जाते हैं उन्हें खनिज कहते हैं और ये खनिज पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं, ऊर्जा खनिज, धात्विक खनिज व अधात्विक खनिज।
खनिज ऊर्जा ज़मीन के अंदर कच्चे माल के रूप में पाए जाते हैं। इसमें कोयला, पेट्रोलियम, एलपीजी, यूरेनियम, थोरियम आदि आते हैं। यूरेनियम सबसे अच्छा व महंगा पदार्थ है या अधिक ऊर्जा देने वाला खनिज होता है। भारत में यूरेनियम अल्प मात्रा में पाया जाता है। थोरियम का भंडार भारत में सर्वाधिक है, किंतु इसमें विद्युत उत्पादन का अभी तरीका नहीं खोजा गया है। बोध प्रश्न, अब आप यहाँ पर बोध प्रश्न करेंगे क्योंकि अभी आपने एक्सप्लेनेशन दिया है। ऊर्जा खनिज हमें क्या देते हैं तो बच्चे आंसर करेंगे। कोयले का प्रयोग कहाँ होता है तो बच्चे आंसर करेंगे प्रश्नोत्तर विधि के द्वारा। अब आप श्यामपट्ट सारांश में क्या करेंगे, जो भी आप इम्पोर्टेंट वर्क, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन या इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन दे रहे थे उसमें से आप जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनको ब्लैक बोर्ड वर्क पे मीन्स ब्लैक बोर्ड पर लिखते जाएंगे ताकि बच्चे और भी अच्छे से आपके एक्सप्लेनेशन को समझ सकें। तो यहाँ पर आप क्वेश्चन जो भी पूछे हैं उसका बच्चे आंसर दिए हैं और इसमें से जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा वो आप ब्लैक बोर्ड पर लिख चुके हैं। ठीक, अब आप क्या करेंगे, बच्चों को बोलेंगे अपनी अपनी नोटबुक में लिखने के लिए उन सारे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को, और आप क्लास में राउंड ला के देखेंगे कि सारे बच्चे लिख रहे हैं कि नहीं। तो देखिए छात्र श्यामपट्ट पर लिखे लेख को लिखते हैं और क्या करेंगे आप क्लास में राउंड लगाएंगे कि सारे बच्चे लिख रहे हैं कि नहीं। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया ये आपका ब्लैक बोर्ड वर्क है। सबसे राइट साइड में शक्ति के साधन आप बताए हैं किसे कहते हैं, और यहाँ पर निरीक्षण कार्य है। आप जब भी बच्चों को बोलेंगे अपनी नोटबुक में लिखने के लिए तो आप क्लास में राउंड ला के देखेंगे, निरीक्षण कार्य करेंगे। ठीक, अब है आपका पुनरावृत्ति के प्रश्न। आप बच्चों से पुनरावृत्ति के प्रश्न पूछेंगे, मीन्स अभी तक आपने जितना भी पढ़ाया है उसमें से कुछ क्वेश्चन पूछेंगे ताकि बच्चे उसका आंसर कर पाएँ, बच्चों को आप इवैल्यूएट कर सकें, मीन्स उनका मूल्यांकन कर सकें। तो ये हो गया आपका पुनरावृत्ति के प्रश्न, जैसे ऊर्जा खनिज क्या है, ऊर्जा खनिज का महत्व क्या है, ऊर्जा खनिज की उपयोगिता बताइए और ऊर्जा खनिज कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो ये आपके कुछ क्वेश्चन हो जाते हैं प्रश्नोत्तर विधि के द्वारा। अब आप बच्चों को होमवर्क दे देंगे। शक्ति के साधन का अर्थ बताइए, शक्ति के क्या-क्या साधन हैं, कोयला पेट्रोलियम कैसा साधन है, शक्ति साध-, के साधन के महत्व बताइए। तो ये हो गया आपका आज का ये lesson plan एंड। तो आज का हमारा टॉपिक था शक्ति के साधन। हम नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे शक्ति के साधन का महत्व। तो चलिए हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो please like share and comment करना बिल्कुल भी मत भूलेंगे, और प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास फटाफट से नोटिफिकेशन चली जाए। Thank you so much guys for watching this video.